नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ काचरी बोलो या kachri, इसकी चटनी। अभी आपको इस इस समय में ना बाज़ार में आप सब्ज़ी खरीदने जाएंगे ना तो आपको ये kachri काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। इसे काफ़ी लोग kachri कहते हैं, काफ़ी लोग काचरी कहते हैं। इसकी चटनी इतनी मज़ेदार बन सकती थी, मैंने कभी नहीं सोचा था। चलिए बनाते हैं। तो देखो मैं भी लेके आ गई, देख रही थी इतना मिल रही थी तो सोचा लेके ही आ जाती हूँ। और ये ना मैंने चार से पाँच ले ली है, पानी से अच्छे से इसे वॉश कर लिया है। ऊपर नीचे से थोड़ा थोड़ा काट कर इसके ऊपर का देखिए ऐसा छिलका होता है, तो वो हमें छिलका निकाल लेना है। छिलका निकालने के बाद अब ये kachri या काचरी, इसमें क्या होता है ना, काफ़ी में बीज होते हैं और काफ़ी में नहीं होते हैं, तो बीज से काट कर चेक कर लेना। अगर बीज है तो वो बीज आपको निकाल लेना है, हाथों की मदद से ही निकल जाएंगे क्योंकि काफ़ी ऐसे ज़्यादा सख्त नहीं होते हैं, एकदम नरम नरम बीज होते हैं, इसे आप निकाल सकते हैं काफ़ी आराम से। उसके बाद आपको इसके कैसे भी टुकड़े कर लेने हैं, वैसे भी इसे पीसने ही वाले हैं हम। तो यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें अगर बीज है उसमें मैंने निकाल लिया और जिसमें नहीं है तो बस उसे ऐसे ही डायरेक्ट काट लिया। अब उसके बाद ना गैस को ऑन करके मैंने एक बर्तन में डाल दिया है एक गिलास भरकर पानी। जैसे ही पानी गर्म हो जाए ना तो छः से सात सूखी लाल मिर्च डंठल के साथ ही डालनी है और दो कटे हुए टमाटर, जितना हो सके टमाटर लाल लाल डालना तो चटनी का कलर अच्छा आएगा। अब ये मिर्ची और टमाटर को इस पानी के अंदर लगभग आपको तीन से चार मिनट के लिए पकाना है ताकि टमाटर भी अच्छे से पक जाए, सूखी लाल मिर्च भी अच्छे से पके। तो यहाँ पर आप लगभग देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो गैस को बंद करके इसे बाहर रखकर ठंडा होने देना है। जैसे आपको लगे ये ठंडा हो गया है, आप हाथ डाल सकते हैं। तो ये जो सूखी लाल मिर्च है ना, इसके आपको डंठल निकाल लेना है और ये टमाटर जो हमने काट कर डाले थे ना, ये टमाटर का आपका छिलका निकाल लेना है। तो ये जो सूखी लाल मिर्च का डंठल निकाला ना, सबसे पहले इसे मिक्सर जार में डाल देंगे और साथ ही साथ मैंने ना छः से सात लहसुन की कलियां छील कर भी डाल दी है। अब ये जो टमाटर के ऊपर के छिलके हैं ना, वो भी हमें सारे निकाल लेने हैं और काफ़ी आसानी से निकल जाएंगे, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं आएगी क्योंकि पके हुए टमाटर है ना इसलिए। अब ये छिलके उतारे टमाटर को इसके अंदर डाल देना है और साथ ही साथ ये काचरी के टुकड़े भी आपको डाल देना है। ढककर इसे आपको पीस लेना है। पीसते समय पानी वगैरह नहीं डालना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पीस लिया। अब एक बाउल में निकाल लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। बस मसाले और कुछ भी नहीं डालने हैं। अच्छे से इसे मिला लीजिए और बनकर तैयार है ये मज़ेदार सी kachri ki chutney। अब इसे आप पकौड़े, पराठे, रोटी, दाल चावल, खिचड़ी सभी के साथ ले सकते हो। मतलब आप अगर इसे बनाकर खा रहे हो तो आपको पता तो नहीं चलेगा कि ये kachri ki chutney और ये इतनी स्वाद वाली लगती है। अगर कोई सब्जी भी नहीं समझ में आ रही तो आप इसे रोटी के साथ खा सकते हो। तो ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching.